महज पांच मिनट में मोतिहारी के चकिया में लुटेरों ने एक ज्वेलर्स को न सिर्फ कंगाल बना दिया, बल्कि उसके दोनों बेटों को गोली मारकर घायल कर दिया। लूट की पूरी घटना सीसीटीवी में दर्ज है। इस सीसीटीवी को गौर से देखिए कि कैसे अपराधी दुकान में घुसते हैं और दुकान की सुरक्षा में तैनात एक गार्ड पर पिस्टल तान कर उसे बंधक बना लेते हैं और फिर दुकान के भीतर जाते हैं। ज्वेलर्स के दुकान के लूट के इस सीसीटीवी में एक एक अपराधी साफ नजर आ रहा है। हर के हाथ में पिस्टल है और दुकान में घुसकर जिस तरह से लूट को अंजाम दिया गया है, उससे साफ है कि अपराधी इस दुकान से परिचित हैं। ये बेखौफ लुटेरे मोतिहारी के चकिया में एक सोना चांदी की दुकान में पिस्टल के नोक पर तांडव कर रहे हैं। दुकान में बैठे मालिक के दो बेटों को गोली मारने के बाद दुकान से करोड़ों के jewellery बोरे में भरकर फरार हो जाते हैं। लुटेरों की गोली से घायल दुकान मालिक के दोनों बेटों की निजी नर्सिंग होम में इलाज कराया जा रहा है। दरअसल पूर्वी चंपारण जिला के चकिया थाना क्षेत्र स्थित रानीगंज मोहल्ला के देवीलाल प्रसाद ज्वेलर्स दुकान में हुई भीषण लूट और गोलीकांड का सीसीटीवी फुटेज सामने आ गया है। ज्वेलर्स के शॉप में लगे सीसीटीवी कैमरा में नकाबपोश हथियारबंद अपराधियों की करतूत कैद हो गई है। सीसीटीवी में मुंह पर रुमाल बांधे अपराधी दुकान में घुसने के पहले हाथों में पिस्टल रखे हुए दिखाई दे रहे हैं। उसके बाद अपराधी दुकान में लूटपाट मचाते हैं और बोरा में सोना चांदी के गहने भरकर फरार हो जाते हैं। जबकि दुकान पर बैठे दुकान मालिक के दो बेटे लुटेरों से गोली नहीं चलाने का आग्रह कर रहे हैं, पर अपराधी फायरिंग कर दोनों को घायल कर देते हैं। अब पुलिस सीसीटीवी फुटेज के आधार पर अपराधियों की पहचान में जुटी है। यह बिहार है जहां सुशासन की सरकार है और सरकार लगातार कानून व्यवस्था की दुहाई देती है। सीसीटीवी में घटना को अंजाम देने आए सभी अपराधी बेखौफ दिख रहे हैं। अपराधियों ने मुंह पर मास्क लगा रखा है और सभी के हाथों में पिस्टल और कट्टा दिख रहा है। दुकान में घुसते ही अपराधियों ने दुकानदार और ग्राहकों को हथियार का भय दिखाया, जिसके बाद सभी ग्राहक दुकान में हाथ जोड़कर खड़े हो गए। दुकान पर बैठे मालिक के दोनों बेटे अपराधियों से गोली नहीं चलाने के लिए बार बार हाथ से इशारा करते दिख रहा है, लेकिन तभी अपराधियों की एक गोली पवन सर्राफ और एक गोली सुधीर सर्राफ, जो मालिक के दोनों बेटे हैं, उनको लग जाती है। उसके बाद सभी डर जाते हैं। सीसीटीवी फुटेज में अपराधी बोरे में jewellery का डब्बा रखते हुए दिख रहे हैं। दुकान का गल्ला समेत कई शोकेस को मुश्किल से पांच मिनट में अपराधियों ने खाली कर बोरे में भर लिया और फायरिंग करते हुए फरार हो गए।
कितने की लूट हुई है इसका सही आकलन अभी कर पाना मुश्किल है, लेकिन अनुमान जो लगाया जा रहा है उसके हिसाब से लगभग दो करोड़ की jewellery अपराधी लूट कर ले गए हैं। दरअसल पूर्वी चंपारण के चकिया थाना क्षेत्र में देवीलाल प्रसाद ज्वेलर्स को अपराधियों की गोली से घायल दोनों भाई चलाते हैं और घटना के समय दोनों भाई दुकान पर बैठे थे। उसी समय हथियारबंद अपराधी दुकान में घुसे और फायरिंग करनी शुरू कर दी। अपराधी दुकान से बोरा में भरकर करोड़ों रुपए के जेवरात लूट कर ले गए। जख्मी स्वर्ण व्यवसायी पवन सर्राफ और सुधीर सर्राफ को इलाज के लिए निजी नर्सिंग होम में भर्ती कराया गया है। पवन की बाह में गोली लगी है, वहीं सुधीर सर्राफ के पेट में गोली लगी है। घटना चकिया थाना क्षेत्र में केसरिया रोड की है। पुलिस सीसीटीवी फुटेज के आधार पर अपराधियों की पहचान में जुटी है। पुलिस ने घटनास्थल से गोली के पांच खोखे भी बरामद किए हैं। घटना के बाद गुरुवार को व्यापारियों ने चकिया में दुकानें बंद कर दी और सड़क पर अपराधियों के खिलाफ प्रदर्शन करना शुरू कर दिया, जिस कारण इलाके में बंदी की स्थिति हो गई। व्यापारियों ने पुलिस पर सुस्त होने का आरोप लगाया है। लोगों का ये कहना है कि पुलिस के रहते हुए जिस तरह से अपराधियों ने घटना को अंजाम दिया है, उससे साफ जाहिर होता है कि पुलिस कितनी सुस्त है और अपराधी कितने चुस्त हैं।
हम लोग दुकान पे बैठे थे, वो आया है, आठ आदमी लगभग था और आठों आदमी के दोनों हाथ में पिस्टल था, बंदूक था और जैसे ही हम अपना पिस्टल निकाले तब तक वो फायरिंग शुरू कर दिया, तो हम लोग छोड़ दिए। अगर हम फायरिंग करते तो सबको मार देता। और उसके बाद जो सोना का डिब्बा उब्बा था वो सब लूट के ले गया है।
अच्छा तो आप लोग को कैसे गोली लगी है?
वो गोली वो मारा है हम लोगों को, चलाया है तब लगी है।
नहीं लूट के प्रयास कर रहा था विरोध किए इस पर।
नहीं, विरोध तो नहीं किए हैं, उसको हम बोले भी है कि आप ले लीजिए जो लेना है, लेकिन मारने से क्या फ़ायदा, आप ले जाइए। उस बीच में हम अपना पिस्टल जो सही निकालने का प्रयास किए तब तक उसको आइडिया मिल गया होगा, वो दो को फायरिंग कर दिया है।
दुकान इसलिए बंद है, चकिया इसलिए बंद है कि यहाँ के व्यवसायियों पर परमानेंट गोली चलते रहता है। कोई इसका न मालिक है, न प्रशासन के कोई आदमी इसका मालिक बनता है, न प्रशासन कहीं से कहीं आता है, न लूट हो जाने के बाद एक घंटा के बाद प्रशासन दरवाजे पर पहुंचता है। अगर इसी तरह का घटना हुआ तो अनिश्चित काल के लिए चकिया को बंद कर दिया जाएगा।
बहरहाल घटना के बाद पुलिस सीसीटीवी के जरिए अपराधियों को तलाशने में जुटी है, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि जिस तरह अपराधियों ने बेखौफ होकर लगभग दो करोड़ के jewellery की लूट को अंजाम दिया है, उससे एक बार फिर बिहार के ज्वेलर्स भयभीत हो गए हैं और वो सरकार से गुहार लगा रहे हैं कि उनको अगर व्यवसाय करना है तो उनको सुरक्षा दी जाए। खुलासा के लिए मोतिहारी से अरविंद कुमार की ये खास रिपोर्ट।